Hello friends, I am Chitranjana. मैं आज आप सभी को माता पिता तथा वरिष्ठ नागरिक का भरण पोषण और कल्याण अधिनियम 2007 के अधिनियम के आगे के प्रोविज़न इस वीडियो में कंटिन्यू करूँगी। लास्ट वीडियो में हम सेक्शन 18 तक कवर कर चुके हैं। अब हम इस वीडियो में सेक्शन 19 से पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं सेक्शन 19। सेक्शन 19 जिस चैप्टर के अंतर्गत आता है वो है चैप्टर थ्री और इसका नाम है वृद्धाश्रमों की स्थापना। तो सेक्शन 19 की हेडिंग भी यही है कि वृद्धाश्रमों की स्थापना। तो वृद्धाश्रमों की स्थापना कौन कर रहा है? तो स्टेट गवर्नमेंट कर रही है, चरणबद्ध रीति से कर रही है, एक मैनर में एक तरीके से कर रही है। और कहाँ तो स्टेट गवर्नमेंट की ये कोशिश रहेगी कि सबसे पहले जहाँ तक जिस स्थान तक उसकी पहुँच हो उन स्थानों में वो वृद्धाश्रमों की स्थापना कर सके और प्रत्येक ज़िले में एक वृद्धाश्रम की स्थापना करेगी और हर वृद्धाश्रम में कम से कम 150 वरिष्ठ नागरिकों के को आवास मिल सके, मतलब उनकी रहने की व्यवस्था हो सके जो कि निर्धन हो। ठीक है, तो ये वृद्धाश्रमों की स्थापना स्टेट गवर्नमेंट कर रही है और किस लिए कर रही है? वरिष्ठ नागरिकों के लिए कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि वो निर्धन है, निर्धन वरिष्ठ नागरिकों के लिए कर रही है। ठीक है, तो सेक्शन 19 में इतनी सी बात कही गई है जो कि इम्पोर्टेंट है। ठीक है, उसके बाद सेक्शन 19 के सबसेक्शन 2 में ये कहा गया है कि स्टेट गवर्नमेंट उनके लिए एक स्कीम बनाएगी। स्कीम के अंतर्गत उनके मनोरंजन का, उनकी चिकित्सा का, उनके हर प्रकार के जो भी उनकी ज़रूरतें हैं, आवश्यकताएँ हैं, जिनका ध्यान रखा जाएगा और समय-समय पर स्टेट गवर्नमेंट उनके लिए प्रिस्क्राइब मैनर में नियम देखती रहेगी। उसके बाद निर्धन की कैटेगरी में कौन आता है? तो निर्धन की कैटेगरी में वरिष्ठ नागरिक जो कि निर्धन हैं और अपना भरण पोषण करने में अक्षम हैं और जिनके पास खुद के कोई साधन नहीं है, तो वो निर्धन की कैटेगरी में आते हैं। तो सेक्शन 19 हमारा कवर हो गया है। हम पढ़ रहे हैं सेक्शन 20। सेक्शन 20 की हेडिंग है कि वरिष्ठ नागरिकों के लिए चिकित्सीय सहायता और पढ़ रहे हैं चैप्टर 4। चैप्टर 4 की हेडिंग है कि वरिष्ठ नागरिकों की देखरेख के लिए चिकित्सीय उपबंध। ठीक है, तो सेक्शन 20 में ये बताया गया है कि वरिष्ठ नागरिकों को क्या-क्या सुविधा दी जाएगी, क्या-क्या उनका ध्यान रखा जाएगा। तो मैं आपको एक स्टोरी फॉर्म में बता देती हूँ। जबकि वरिष्ठ नागरिकों के लिए चिकित्सीय सहायता कौन करेगा? तो स्टेट गवर्नमेंट करेगी। It's very important. अब वो क्या-क्या रूल्स बनाएगी उनके लिए, तो वो मैं आपको बता देती हूँ, जो कि सेक्शन 20 में बताया गया है। तो सबसे पहले स्टेट गवर्नमेंट वरिष्ठ नागरिकों के लिए जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, ठीक है, या फिर जो हॉस्पिटल हैं जिनके लिए गवर्नमेंट फंड करती है, फुल ही फंडेड करती है, मतलब फुल फंड करती है या पार्टली करती है या फिर फुल करती है, ऐसे हॉस्पिटल वरिष्ठ नागरिकों को एक बेड प्रदान करेंगे, एक बिस्तर देंगे उनके सुविधा के लिए, उनको लेटने के लिए, उन्हें ऐसी कोई दिक्कत ना आए तो उनको बिस्तर देंगे। वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक पृथक पंक्ति की व्यवस्था की जाएगी। उसके बाद थर्ड पॉइंट जो है उसमें ये बताया गया है, अगर कोई ऐसे रोग हैं जो असाध्य हैं या जानलेवा हैं तो वरिष्ठ नागरिकों को ऐसे रोगों के उपचार के लिए सुविधा प्रदान की जाएगी। ठीक है, तो ये बताया गया है। नेक्स्ट, तो ये बोल रहे हैं कि असाध्य वृद्ध अवस्था के रोग जो एकदम जिनके लिए कोई साधन नहीं है, जो कि असाध्य हैं, जो कि लाइलाज हैं, जिनके लिए कोई इलाज नहीं है, वृद्ध अवस्था में ऐसे कई रोग हो जाते हैं, तो ऐसे उन रोगों के लिए रिसर्च एक्टिविटी की जाएगी, अनुसंधान क्रियाकलाप कराया जाएगा या किया जाएगा। ये, ये सारी सुविधाएँ स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी वरिष्ठ नागरिकों के लिए। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है उसमें ये कहा गया है, वृद्ध अवस्था में होने वाले जितने भी रोग हैं उनसे पीड़ित जो वृद्ध पर्सन हैं, जो वृद्ध व्यक्ति हैं, वो वृद्ध अवस्था में बहुत सारे रोग हो जाते हैं तो उनको बोलते हैं जरा चिकित्सीय। ठीक है, तो वृद्ध अवस्था में होने वाले रोगों के लिए जो वृद्ध व्यक्ति हैं उनको चिकित्सीय अधिकारी की अध्यक्षता में जो हॉस्पिटल्स हैं, अस्पताल हैं, उनमें निःशुल्क सुविधा प्रदान की जाएगी। तो स, मतलब ये कि इस तरीके से स्टेट गवर्नमेंट वृद्ध अवस्था के जो भी व्यक्ति हैं उन लोगों के लिए सुविधा प्रदान कर रही है सेक्शन ट्वेंटी में। तो इस तरीके से वो चिकित्सीय देखभाल कर रही है, चिकित्सीय सहायता कर रही है। ये बात सेक्शन ट्वेंटी में बताई गई है। अब सेक्शन ट्वेंटी से यदि कोई क्वेश्चन बनता है तो ये बनता है कि वृद्ध व्यक्तियों के लिए स्टेट गवर्नमेंट क्या सुविधा प्रदान कर रही है, या मतलब कि उनको सुविधाएँ या हेल्प कौन प्रदान कर रहा है, तो स्टेट गवर्नमेंट कर रही है। अब कौन कौन सी कर रही है तो ये मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि उनको बिस्तर प्रदान किया जाए, उनकी एक अलग पंक्ति की व्यवस्था की जाए, उनके लिए जो उनके असाध्य रोग हैं, ला लाइलाज रोग हैं, उनके लिए एक एक्सपीरियंस होल्डर अच्छे चिकित्सीय डॉक्टर होने चाहिए और उसमें रिसर्च एक्टिविटीज़ कराई जाएँ और उनका निःशुल्क इलाज किया जाए। इस तरीके से ये सारी सुविधाएँ वृद्ध व्यक्तियों को प्रदान की जाएँगी। सो हमारा सेक्शन ट्वेंटी कवर हो। सो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं next section, section twenty one और चैप्टर फाइव। तो चैप्टर फाइव में वरिष्ठ नागरिकों के जीवन और संपत्ति की रक्षा की बात की जाएगी, ठीक है। और इसका जो सेक्शन है section twenty one, section twenty one में वरिष्ठ नागरिकों की, सेक्शन ट्वेंटी वन में वरिष्ठ नागरिकों की कल्याण के लिए जागरूकता, प्रचार और प्रसार के उपाय किए जाएंगे। तो हम सेक्शन ट्वेंटी वन पढ़ते हैं। तो वरिष्ठ नागरिकों के लिए उनके प्रचार प्रसार और जागरूकता के लिए उपाय कौन करेगा? स्टेट गवर्नमेंट करेगी। अब स्टेट गवर्नमेंट कैसे करेगी? स्टेट गवर्नमेंट इस अधिनियम में टेलीविज़न, रेडियो और अखबार के माध्यम से प्रचार प्रसार करेगी नियमित अंतरालों में। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के अधिकारी, जिसमें पुलिस और न्यायिक सेवा के सदस्य, समय-समय पर वरिष्ठ नागरिकों के मामलों से संबंधित मुद्दों पर प्रचार प्रसार करेंगे। केंद्र सरकार और राज्य सरकार में जो भी सेवा दे रहे हैं अपनी, उनके सदस्य, पुलिस अधिकारी और न्यायिक सेवा के सदस्य इस अधिनियम से जुड़े मुद्दों पर सभी लोगों को जागरूक करेंगे समय-समय पर और प्रशिक्षण देते रहेंगे, ये कहा जा रहा है इसमें। वरिष्ठ नागरिकों के कल्याण से संबंधित मुद्दों पर समाधान करने के लिए प्रदान की गई कल्याण मंत्रालय के द्वारा या विभागों के द्वारा प्रदान की गई सेवाएं, प्रदान की गई सेवाओं के बीच में समन्वय और उनका कालिक पुनर्वलोकन किया जाया करेगा। मतलब कि रेगुलरली रिव्यू होगा, एक पीरियोडिकल रिव्यू दिया जाया करेगा। मतलब हर बार हर बात को रोज़ रोज़ चेक किया जाया करेगा कि टाइम टाइम पर सारी चीज़ें हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, ठीक है। तो इसमें जो भी बताया गया है वो मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि सेक्शन 21 में क्या बात की जा रही है। सेक्शन 21 में बेसिकली प्रचार प्रसार की बात की जा रही है, वो भी वरिष्ठ नागरिकों से संबंधित मुद्दों पर। तो उनका प्रचार प्रसार कौन करेगा? स्टेट गवर्नमेंट करेगी। स्टेट गवर्नमेंट करेगी। सबसे पहले कैसे करेगी? अखबार, अखबार, टेलीविज़न, रेडियो, इनके माध्यम से करेगी। उसके बाद वो जो स्टेट गवर्नमेंट है वो केंद्र सरकार, राज्य सरकार में जो सेवा दे रहे कर्मचारी हैं, पुलिस अधिकारी हैं या फिर न्यायिक सेवा के सदस्य हैं, ये लोग टाइम टाइम पर लोगों को प्रशिक्षित करेंगे जो इस अधिनियम से संबंधित मुद्दे हैं। उसके बाद जो मंत्रालय हैं, विधि, गृह, स्वास्थ्य मंत्रालय, कल्याण मंत्रालय और जो भी विभाग हैं वो इनके बीच में समन्वय रखेंगे और टाइम पर एक पीरियोडिकल रिव्यू दिया करेंगे बार बार रेगुलरली एक रिव्यू दिया करेंगे, देखा करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो उनका वरिष्ठ नागरिकों के कल्याण के लिए प्रचार प्रसार किस सेक्शन में किया जा रहा है, तो सेक्शन 21 में किया जा रहा है। कौन करवा रहा है, तो स्टेट गवर्नमेंट करवा रही है। किसके माध्यम से करवा रही है, तो टेलीविज़न, अखबार, रेडियो के माध्यम से, या फिर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों ही करवा रही हैं तो पुलिस के माध्यम से, या फिर न्यायिक सेवा के सदस्य जो हैं उनके माध्यम से, या फिर जो मंत्रालय हैं, विधि मंत्रालय है, गृह स्वास्थ्य मंत्रालय है या कल्याण मंत्रालय, इनके माध्यम से एक एक पीरियोडिकल रिव्यू भी दिया जा रहा है। तो इससे हमारा सेक्शन 21 कंप्लीट हो गया। सो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं सेक्शन 22। सेक्शन 22 में ये कहा जा रहा है कि ऐसे प्राधिकारी जिन्हें इस अधिनियम के उपबंधों को क्रियान्वित करने के लिए विनिर्दिष्ट किया जाएगा, यानी स्पेसिफिक किया जाएगा कि कौन इस अधिनियम के उपबंधों को क्रियान्वित करेगा, ठीक है। तो ये बात सेक्शन 22 में बताई जा रही है। तो सेक्शन 22 में क्या कहा जा रहा है ये मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ। राज्य सरकार किसी भी जिला मजिस्ट्रेट को ऐसी शक्तियाँ अधिरोपित करेगी या ऐसे कर्तव्य प्रदान करेगी जिससे कि वो इस अधिनियम के उपबंधों को सही से क्रियान्वित कर सके, जो भी आवश्यक हो वो ऐसे कार्य कर सके और इस अधिनियम के उपबंधों का सही रूप में पालन करे। राज्य सरकार किसी भी जिला मजिस्ट्रेट को ऐसी शक्तियाँ और देगी और कर्तव्य अधिरोपित करेगी ये सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक हो इस अधिनियम के उपबंधों का उचित रूप से पालन किया जाता है। मतलब कि जिला मजिस्ट्रेट सिर्फ यही चेक करेगा कि इस अधिनियम का उचित रूप से सही पालन किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, तो उसको स्टेट गवर्नमेंट शक्तियाँ देगी और कर्तव्य अधिरोपित करेगी ये उसके ऊपर कि वो ये चेक करे कि इस अधिनियम के उपबंधों का सही रूप में पालन किया जा रहा है या नहीं। अब जिला मजिस्ट्रेट क्या करेगा? जिला मजिस्ट्रेट अपने सबॉर्डिनेट, अपने अधीनस्थ अधिकारी को ये शक्तियाँ प्रदत्त कर देगा और उससे बोलेगा कि वो इन शक्तियों का वैसे ही पालन करे, वो अपने कर्तव्य का वैसे ही पालन करेगा। तो जिला मजिस्ट्रेट कुछ स्थानीय सीमाएँ स्पेसिफिक कर देगा जिनके अंतर्गत उन शक्तियों का, उन कर्तव्यों का पालन किया जाए। ठीक, राज्य सरकार वरिष्ठ नागरिकों के जीवन और संपत्ति की सुरक्षा के लिए एक व्यापक कार्य योजना प्रिस्क्राइब करेगी।
क्या करेगी राज्य सरकार? राज्य सरकार वरिष्ठ नागरिकों की जीवन और संपत्ति की सुरक्षा के लिए एक सो फ्रेंड्स हम पढ़ रहे हैं सेक्शन 23 सेक्शन 23 में ये कहा गया है कि कुछ परिस्थिति में संपत्ति के अंतरण का शून्य होना। अब वो कौन सी परिस्थितियाँ हो सकती हैं, वो इस सेक्शन के अंतर्गत बताई गई हैं। सो इसमें पहले परिस्थिति ये बताई गई है, सब सेक्शन वन में ये बताया गया है, जहाँ पर कोई वरिष्ठ नागरिक जिसने अपनी संपत्ति का इस अधिनियम के प्रारंभ के बाद दान किया है या ट्रांसफ़र किया है किसी ऐसे पर्सन को और इस शर्त के साथ किया है कि वो इस संपत्ति के ट्रांसफ़र के बाद उनका भरण पोषण करेगा, उनको सारी सुख सुविधाएँ प्रदान करेगा, उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करेगा। अब यदि वो व्यक्ति ऐसा करने से इनकार कर देता है या फिर ऐसा करने में असमर्थ है, नहीं कर पाता है, तो उसके फेवर में इनके द्वारा यानी वरिष्ठ नागरिक के द्वारा किया गया ट्रांसफ़र शून्य माना जाएगा, वो अंतरण वैलिड नहीं होगा। ठीक है, सो पहली सिचुएशन ये हो गई। सेकंड सिचुएशन ये है कि कोई प्रॉपर्टी है जिसमें से भरण पोषण का अधिकार वरिष्ठ नागरिक रखते हैं। ठीक है, कोई भी वरिष्ठ नागरिक जैसे एक प्रॉपर्टी है, जैसे एक कोई भी प्रॉपर्टी है, कोई मान लो कोई ट्रस्ट है, कोई खेत है जहाँ से उनकी फसल आती है, या कोई कंपनी है जिससे बिजनेस होता है, या कुछ भी होता है जहाँ से वो अपना भरण पोषण करते हैं। ठीक है, अब यदि किसी ने उस प्रॉपर्टी को या उस प्रॉपर्टी में से एक भाग को ट्रांसफ़र कर दिया, ठीक है, अब जो लेने वाला व्यक्ति है उसको इसकी जानकारी है कि ये जो वरिष्ठ नागरिक हैं वो इस संपत्ति में अधिकार रखते हैं और यहाँ से भरण पोषण करते हैं, तो फिर ऐसा किया गया ट्रांसफ़र वैलिड है, बट ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उस ट्रांसफ़री पर चली जाएगी जिसके फेवर में ये प्रॉपर्टी जा रही है। फिर उसका कर्तव्य बनेगा कि वो वरिष्ठ नागरिक का भरण पोषण करे, लेकिन उस ट्रांसफ़री पर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी जिसके फेवर में यदि कोई ट्रांसफ़र किया जाता है और उसको वरिष्ठ नागरिक के इस भरण पोषण के अधिकार के बारे में कोई जानकारी ना हो।
तो इसके संबंध में फिर उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो वरिष्ठ नागरिक का भरण पोषण करेगा। लेकिन यदि वो जानता है कि इस प्रॉपर्टी में वरिष्ठ नागरिक अपने भरण पोषण का अधिकार रखते हैं तो भी वो अपने फेवर में उस प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करा लेता है। जो भी पर्सन उस प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कर रहा है तो उसे वरिष्ठ नागरिक का भरण पोषण भी करना पड़ेगा और यदि वो नहीं करेगा तो ये ट्रांसफ़र भी शून्य माना जाएगा। अब इसका थर्ड कि अभी हमने जो subsection one section subsection one पढ़ा और सबसेक्शन टू पढ़ा, दो सिचुएशन पढ़ी। अब ऐसे में वरिष्ठ नागरिक अपना अधिकार अपने फेवर में लेने में असमर्थ हैं, अपने अधिकार को वो नहीं ले पा रहे हैं, तो फिर वो सेक्शन फाइव के सबसेक्शन वन के स्पष्टीकरण के अकॉर्डिंग किसी भी संगठन, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कार्रवाई करवा सकते हैं। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन उनकी तरफ से वो कार्रवाई कर सकती है, कोई भी संगठन उनकी तरफ से कार्रवाई कर सकता है उनको अधिकार दिलाने के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ से यदि कोई क्वेश्चन बनेगा तो बस यही बनेगा कि कब आ, कोई मतलब किन परिस्थितियों में आ, जो प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की जा रही है वो शून्य समझी जाएगी। तो वो दो परिस्थितियाँ यहाँ पर बताई गई हैं और चूँकि ये किस सेक्शन में बताई गई हैं तो सेक्शन ट्वेंटी थ्री में बताई गई। तो हमारा सेक्शन ट्वेंटी थ्री कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स, और आगे के सेक्शन हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you so much friends for watching me and listening me. Thank you so much.